सब्सक्राइब कीजिए Learn EEE channel को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकॉन को ताकि आप देख सकें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
हेलो दोस्तों, Learn EEE channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त जगदीश जोशी। दोस्तों, इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं कि Resistive, Inductive और Capacitive Load क्या होता है, इनके बारे में हम टोटली डिस्कस करेंगे। दरअसल ये क्वेश्चन प्रदीप सिंह जी का था, तो उन्होंने ये क्वेश्चन करा था कि Resistive, Inductive और Capacitive Load कौन से होते हैं, क्योंकि जब आप power factor पढ़ते हैं तो शायद आपके माइंड में भी ये क्वेश्चन आना चाहिए कि Resistive Load कौन से होते हैं, Inductive Load कौन से होते हैं एंड Capacitive Load कौन से होते हैं। आखिर क्यों हमारा जो power factor है वो लैग करता है या लीड करता है। ठीक है, तो जैसे कि मैंने अपने power factor के जो मेरा टॉपिक था उस वाली video में मैंने आपको बताया था कि जो हमारा Resistive Load होता है वो बिल्कुल प्योर Resistive Load में हमारा पावर power factor जो होता है वो वन होता है। लेकिन अगर Inductive Load ज़्यादा बढ़ जाए तो हमारा power factor कम हो जाता है, और अगर Capacitive Load अगर ज़्यादा बढ़ जाए तो हमारा जो power factor है वो बढ़ जाता है। तो जब भी हमारा power factor घटता है तो हम कैपेसिटर बैंक इसीलिए लगाते हैं ताकि हम अपने power factor को इम्प्रूव कर सकें, यानी कि बढ़ा सकें। ठीक है, तो वो हम वहाँ पे कंट्रोलर लगा देते हैं। वो मैं कंट्रोलर आपको दिखाऊंगा प्रैक्टिकली कि कंट्रोलर किस तरीके का होता है और वो कंट्रोलर कैसे कंट्रोल करता है, ठीक है, power factor को। वो कल आपको जो अगली video मिलेगी वो इसी इसीलिए मिलेगी, यही मिलेगी कि कंट्रोलर दिखाया जाएगा उसमें आपको, और power factor के जो कैपेसिटर बैंक होते हैं वो कैपेसिटर बैंक दिखाए जाएंगे आपको। ओके, तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें Resistive Load की, तो Resistive Load का अगर मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊं तो जो हमारे हीटर होते हैं, है ना, अगर वो पानी गर्म करने का हीटर ले लो आप, या फिर जो आप जो हम नॉर्मली घरों में यूज़ करते हैं हीटर, उन हीटरों की बात करें तो जो हीटर होते हैं हमारे, ये सारे के सारे हीटर हमारे प्योर Resistive Load होते हैं। ठीक है, अगर हम प्योर नहीं भी कहेंगे इनको क्योंकि इनके अंदर भी एलिमेंट होता है, तो बट ये एक Resistive Load होते हैं। ठीक है, तो अगर हम Inductive Load की बात करें तो Inductive Load में हमारी, देखिए Inductive Load सबसे ज़्यादा लोड होता है। क्यों होता है? इसीलिए हमारा power factor जो होता है वो कम हो जाता है। वैसे तो power factor हमारा वन होना चाहिए, लेकिन अक्सर देखा जाता है कि power factor हमारा point six, point seven, point eight, जो पॉइंट एट से नीचे तो कभी आता नहीं है वैसे, क्योंकि इंडस्ट्री आजकल एडवांस हो चुकी है हमारी, तो पॉइंट एट से नीचे कहीं power factor आता नहीं है। पावर हम पॉइंट एट से ऊपर ही इसको मेंटेन कर लेते हैं। काफ़ी कंट्रोलर्स आ चुके हैं जो कि पॉइंट एट से नीचे इसको जाने नहीं देते, कैपेसिटर बैंक लगा के रखते हैं हम। जैसे ही पॉइंट एट से नीचे जाता है तो हमारा कैपेसिटर बैंक ऑन हो जाता है और वो उसको मेंटेन कर देता है पॉइंट नाइन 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 तक।
तो अगर हम बात करें Inductive Load की, तो Inductive Load देखिए जितने भी हमारे मोटर्स हैं, चाहे वो इंडस्ट्री में जितनी भी मोटर्स लगी हुई है हमारी, सारी की सारी Inductive Loads है, ठीक है, सारा वो Inductive Load है। अगर हम ट्रांसफार्मर की बात करें वो भी हमारा Inductive Load है। वैसे ट्रांसफार्मर कोई लोड नहीं है, लेकिन ट्रांसफार्मर के अंदर भी जो कॉपर लॉसेस होते हैं, थोड़ा बहुत उसमें, अ, जो लॉसेस होता है आई स्क्वायर आर, तो वो भी हम एक Inductive Load की तरह उसे ले लेते हैं। और बाकी हम बात करें जितनी भी हमारी कॉइल्स होती हैं, यानी कि जितनी भी हमारी कॉपर की कॉइल्स होंगी, चाहे वो हम किसी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में उन्हें यूज़ कर रहे हों, चाहे हम जो अगर वेल्डिंग मशीनों की बात करें उनके अंदर जो Inductive कॉइल लगी होती है उनकी बात करें, तो Inductive Load हमारा इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा होता है। चाहे इंडस्ट्री की बात हो, चाहे घरों की बात हो, चाहे आपका रेफ्रिजरेटर हो, रेफ्रिजरेटर के अंदर भी जो कंप्रेसर लगा होता है, कंप्रेसर के अंदर भी एक मोटर होती है, उस मोटर के अंदर भी एक कॉइल होती है, जो कि कॉइल जो कि वो Inductive Load है। अगर आपकी, अ, मोटर की बात करें, जो कि चाहे आपका समरसेबल लगा हो या आपकी normal single phase induction motor लगी हो, तो वो भी एक Inductive Load है। ओके, अगर हम बात करें Capacitive Load की, तो देखिए Capacitive Load जो होता है ये इंडस्ट्री में लगभग ना के बराबर होता है। और, अ, अगर हम Capacitive Load का एक एग्जांपल दें तो देखिए जो हमारी ट्रांसमिशन वायर्स होती हैं, देखिए ट्रांसमिशन वायर्स जो होती हैं, क्या होता है जब हम इसको स्टेप अप करते हैं या स्टेप डाउन करते हैं और इसको हम ट्रांसमिट करते हैं, वैसे जो ट्रांसमिशन होता है वो स्टेप अप का ही होता है। तो होता क्या है देखिए यहाँ पर ट्रांसमिशन में क्या होता है कि जो ये ऊपर जो वायर है, यानी कि जो ट्रांसमिशन की वायर है, इसके और ग्राउंड के बीच में एक कैपेसिटर, मतलब कि एक ये मतलब कि एक, अ, कैपेसिटर की तरह ये बिहेव करता है। तो जब ये कैपेसिटर की तरह बिहेव करता है तो हमें क्या होता है आउटपुट में, यानी कि यहाँ आउटपुट में जो हमारा स-, सब स्टेशन होते हैं, सब स्टेशन में व-, मान लीजिए यहाँ से हमने one thirty two, one thirty two K V, ठीक है, हमने यहाँ से स्टेप अप किया, लेकिन यहाँ जो हमको मिलेगी वो बहुत ज़्यादा वोल्टेज मिलेगी, 132 केवी से भी ज़्यादा आउटपुट हमको यहाँ मिलेगी। ये किस लिए होगा, क्योंकि बीच में जो ये, अ, वायर और जो हमारी अर्थ है, इन दोनों ने एक Capacitive Load की तरह बिहेव किया। यहाँ पे इनने एक Capacitive Load की तरह बिहेव किया और हमको आउटपुट में जो है वोल्टेज को बिल्कुल बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया। तो वहाँ पे हम इसीलिए, अ, जो कंट्रोलर लगा के रखते हैं, ट्रांसफार्मर्स लगा के रखते हैं, आइसोलेटर, सर्किट ब्रेकर, काफ़ी, अ, प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स लगा के रखते हैं, ताकि हमारा जो ट्रांसफार्मर है वो प्रोटेक्ट हो सके, हमारा जो बाकी का जो सर्किट है सब स्टेशन का वो प्रोटेक्ट हो सके। ओके गाइज, तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि जो ये Resistive, Inductive और Capacitive Load होते हैं ये क्या-क्या होते हैं। अगर हमारा Inductive Load अगर बढ़ जाता है, मान लीजिए अगर इंडस्ट्री में Inductive Load बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो हमारा जो हमारा power factor है वो डाउन आने लगेगा। तो उस डाउन, जब डाउन आने लगेगा तो हम क्या काम करते हैं, उसको इंक्रीज करने के लिए कैपेसिटर बैंक लगाते हैं। इट मीन्स जो अगर हमारा कैपेसिटिव लोड अगर बढ़ जाएगा तो हमारा पावर फैक्टर वन से ऊपर चला जाएगा, और अगर इंडक्टिव लोड बढ़ जाएगा तो हमारा पावर फैक्टर वन से डाउन आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, यानी कि पॉइंट नाइन एट सेवन इस तरीके से आने लगेगा। और अगर हमारा प्योर Resistive लोड रहेगा तो हमारा पावर फैक्टर हमेशा वन रहेगा। इस चीज़ को आप ध्यान रखिए, क्योंकि इंटरव्यू में अक्सर ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। आई होप कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपके कोई डाउट है तो आप इस video के नीचे कमेंट कीजिए, हम आपके सभी कमेंट्स का रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बगल में जो बेल आइकॉन है उस बेल आइकॉन को ऑन करना मत भूलिएगा, क्योंकि अगर आप उस बेल आइकॉन को ऑन नहीं करेंगे तो यूट्यूब आपको हमारी सभी न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन नहीं भेजेगा। ओके गाइज, तो आप हमारा एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का लिंक मैं आपको इसी video के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो सिंपली आप उस लिंक को फॉलो करके गूगल प्ले स्टोर से हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, जल्द मिलते हैं अपनी नेक्स्ट video में।